दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है why don't the high voltage cable melt. मतलब कि हमारे जो high voltage की जो केबलें होती है, high voltage का मीन्स हमारे जो आपको पता है TRANSMISSION LINE की जो केबलें होती है वह सभी हमारी melt क्यों नहीं हो जाती, क्योंकि हम सभी को यह पता है कि हमारी जो TRANSMISSION LINE के अंदर voltage को उपयोग में लिया जाता है वो काफ़ी ज़्यादा लिया जाता है। तो इतना ज़्यादा high voltage हमारे TRANSMISSION LINE के wire के अंदर जब फ्लो होता है तो हमारी जो wire है वो wire melt क्यों नहीं जाता, मतलब पिघल क्यों नहीं जाता। तो दोस्तों आज के इस video के अंदर हम इसी के ऊपर ही बात करेंगे और अगर आपसे इससे जुड़ा कोई interview के अंदर भी क्वेश्चन किया जाता है तो आपको उस समय क्या जवाब देना है वो भी हम इस video के आखिरी में जान लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली और एक छोटी चीज़ आप सभी के नॉलेज में यह पता होनी चाहिए कि हमारे India के अंदर मैक्सिमम कितने voltage को ट्रांसमिट किया जाता है, मतलब कि हमारी TRANSMISSION LINE में India के अंदर मैक्सिमम हमारे कितने voltage को फ्लो कराया जाता है। तो दोस्तों हम सभी को यह पता होनी चाहिए कि India के अंदर 765 KV मतलब सात लाख पैंसठ हज़ार voltage को हमारी TRANSMISSION LINE में ट्रांसमिट किया जाता है, मतलब भेजा जाता है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक जनरल नॉलेज की चीज़ यह बता दूं कि हमारे India के अंदर बारह सौ KV की लाइन, बारह सौ KV की लाइन पे भी काम चल रहा है और अगर ये बारह सौ KV की लाइन हमारे India के अंदर स्टार्ट हो जाती है तो पूरे वर्ल्ड के अंदर India की जो TRANSMISSION LINE है वो सबसे ज़्यादा high voltage की लाइन कहलाएगी। तो दोस्तों आपको यह पता होना चाहिए कि आखिर इतने ज़्यादा high voltage को हम क्यों फ्लो कराते हैं। तो इसका सिंपल सा उदाहरण इतना सा ये कि अगर हम जितने ज़्यादा voltage को ट्रांसमिट कराएंगे, मतलब एक जगह से दूसरी जगह voltage को जितना ज़्यादा भेजेंगे उतने हमारे जो लॉसेस होते हैं, जो हमारे बिजली के जो बीच में लॉस हो जाएंगे वो लॉस कम हो जाएंगे। मतलब कि अगर मैं इस पॉइंट से दो हज़ार voltage को यहाँ से इधर भेज रहा हूँ तो अगर मेरे यहाँ पे अठारह सौ voltage मिल रहे हैं तो इसके बीच में क्या लॉस हो गया, हमारे दो सौ वोल्ट का बीच में लॉस हो गया। पर अगर यही मैं उदाहरण के लिए चार हज़ार voltage को भेजता हूँ तो यहाँ पे मेरे को उनचालीस सौ voltage मिल जाएंगे, मतलब कि मेरे voltage का लॉस काफ़ी कम होगा। तो ये सिंपल सी बात यही है कि हमारे ट्रांसमिशन के हो रहे लॉसेस को कम करने के लिए हम voltage को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाकर भेजते हैं और इससे हमको और भी कई फायदे होते हैं। अगर हम voltage को बढ़ा के भेजते हैं तो हमारा जो करंट है वो करंट भी कम हो जाता है और करंट के कम होने के कारण अब जो हमारा conductor है, मतलब कि हम जो wire उपयोग में लेते हैं वो wire भी हम पतला उपयोग में ले लेते हैं। तो voltage को बढ़ाने से हमारे कई सारे फायदे हो जाते हैं। पर आज के हमारे इस video का मेन टॉपिक ये है कि high voltage होने से हमारी जो wire है वो wire melt क्यों नहीं हो जाता। तो दोस्तों आपको सिंपल सी बात एक यह पता होना चाहिए कि हमारे कभी भी voltage के ऊपर डिपेंड नहीं करता कि हमारा केबल melt होगी या नहीं होगी, ये पूरा का पूरा डिपेंड करता है हमारे करंट के ऊपर कि हमारे किसी भी wire में से करंट कितने मात्रा में फ्लो हो रहा है वही डिपेंड करेगा कि हमारा जो ये wire है वो ये wire कितना गर्म होगा और गर्म होने के कारण ये wire हमारा पिघलेगा या नहीं पिघलेगा। तो आपके मन में सबसे पहली चीज़ ये क्लियर कर लीजिए कि high voltage के कारण कभी भी हमारी जो केबल या wire है वो कभी भी melt नहीं होता, ये पूरा का पूरा डिपेंड करता है करंट के ऊपर। इसके लिए आप एक उदाहरण भी ले सकते हो कि हमारी TRANSMISSION LINE के जो लॉसेस होते हैं वह लॉस भी हमारे करंट के ऊपर ही डिपेंड करते हैं। हमारे लॉस कैसे पता चलता है, तो हम आई स्क्वायर इंटू आर कर देते हैं। आई स्क्वायर का मतलब ये है कि हमारे जो TRANSMISSION LINE का wire है उसमें से हमारा कितना करंट बह रहा है उस करंट को हम दो बार मल्टीप्लाई करके उसके साथ में हमारे जो wire है उस wire के रेजिस्टेंस को मल्टीप्लाई कर देते हैं। और ऐसा करने से हमको यह पता चल जाता है कि हमारी जो TRANSMISSION LINE है उस TRANSMISSION LINE की हमारी कितनी power लॉस हो रही है। अब ये लॉस कई चीज़ों से हो सकती है, ये लॉस हमारे हीट के फॉर्म में भी हो सकती है, इसके अलावा आपने एक वर्ड सुना है कोरोना लॉस। कोरोना लॉस के अंदर क्या होता है, हम ELECTRICAL के अंदर के जो लॉस होते हैं वो हमारे लाइटिंग के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो वो भी हमारा एक लॉस है। तो हम आई स्क्वायर इंटू आर फॉर्मूले से हमारे ट्रांसमिशन के लॉस को पता कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको एक और छोटी सी चीज़ यह पता होनी चाहिए कि हमारे जो TRANSMISSION LINE के अंदर हम जो वायर को उपयोग में लेते हैं वो वायर हम लेते हैं एल्यूमिनियम वायर को उपयोग, ठीक है। सबसे ज़्यादा उपयोग लिया जाता है वो एल्यूमिनियम लिया जाता है। इसके अलावा कॉपर का हम कहाँ पे उपयोग में लेते हैं, तो हमारा जो कॉपर का वायर होता है ये कॉपर का वायर हमारे ट्रांसमिशन के अंदर उपयोग में नहीं लेते, इसको हम ज़्यादातर हमारे जो ब्रेकर होते हैं या फिर हमारे ELECTRICAL के जितने भी अप्लायंस होते हैं जुड़े हुए रहते हैं उस जगह हम अधिकतर कॉपर का वायर उपयोग में लेते हैं। और हमारे ट्रांसमिशन के समय हम एल्यूमिनियम के conductor का ही उपयोग में लेते हैं। और हमारा जो एल्यूमिनियम होता है इस एल्यूमिनियम का एक गलनांक पॉइंट होता है कि हमारा जो एल्यूमिनियम का पदार्थ है ये पदार्थ कितने टेम्परेचर पे आने के बाद गलेगा, और वो जो पॉइंट होता है उसको बोलते हैं हम मेल्टिंग पॉइंट। यह मेल्टिंग पॉइंट हमको यही बताता है कि अगर इस धातु का टेम्परेचर इतना चले जाएगा तो यह हमारा धातु पिघलने लग जाएगा। तो हम सभी को यह पता होना चाहिए कि एल्यूमिनियम का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है सिक्स सिक्स सिक्सटी डिग्री सेल्सियस। अगर इतना टेम्परेचर हमारे किसी भी एल्यूमिनियम के पदार्थ का हो जाएगा तो वो हमारा पदार्थ पिघलने लग जाएगा। और अगर हम कॉपर की बात करें तो कॉपर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है one zero eight five degree Celsius. वैसे आपको एक ये इंपॉर्टेंट बात पता होनी चाहिए जो आपसे इंटरव्यू के अंदर भी पूछी जा सकती है कि हमारे TRANSMISSION LINE के अंदर सबसे ज़्यादा कौन सा conductor उपयोग में लिया जाता है। तो हमारे TRANSMISSION LINE के अंदर जो सबसे ज़्यादा उपयोग लिया जाता है conductor वो होता है ए सी एस आर। इसका जो हमारा टेम्परेचर झेलने की कैपेसिटी होती है वो होती है सौ डिग्री सेल्सियस तक। तो दोस्तों इस video के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें क्लियर हुई। सबसे पहली चीज़ तो आपकी यह क्लियर हुई कि हमारी जो India के अंदर TRANSMISSION LINE सबसे ज़्यादा high voltage की है वो है सात सौ पैंसठ वोल्टेज की। इसके अलावा हमारे India के अंदर बारह सौ KV पे भी काम चल रहा है। अगर ये काम पूरा हो जाता है तो हमारा India वर्ल्ड में फर्स्ट नंबर पे हाई TRANSMISSION LINE voltage का देश बन जाएगा। इसके बाद में आपको सेकंड चीज़ यह पता चली कि हमारे जो केबल का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो कभी भी हमारे वोल्टेज पे डिपेंड नहीं करता है, वो हमेशा हमारे करंट के ऊपर डिपेंड करता है। इसके अलावा तीसरी चीज़, हमारे जो TRANSMISSION LINE के अंदर जो लॉस होते हैं उस लॉस को हम आई स्क्वायर इंटू आर फॉर्मूले से पता कर सकते हैं। इसके अलावा चौथे नंबर पे हमने यह जाना कि हमारे TRANSMISSION LINE के अंदर जो सबसे ज़्यादा वायर को उपयोग में लिया जाता है वो होता है ए सी एस आर conductor. इसके अलावा ए सी एस आर conductor का जो हायर टेम्परेचर होता है जो वो झेल सकता है वो होता है सौ डिग्री सेल्सियस तक। और इसका जो टेम्परेचर है टेम्परेचर थोड़ा कम होने की वजह से आजकल हमारे जो conductor है इस conductor को ए सी एस एस conductor से बदला जा रहा है। इस वायर के टेम्परेचर झेलने की कैपेसिटी एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस तक होती है। तो दोस्तों अब हमारे आज के आखिरी आंसर की तरफ आ जाते हैं कि अगर आपसे इंटरव्यू के अंदर यह सवाल किया जाता है कि high voltage होने के कारण हमारी केबल melt क्यों नहीं हो रही, तो आपको उस समय सिर्फ यह दो लाइन बोलनी है। Number one, heat generated in a line is a result of the load current not the voltage. मतलब कि जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी जो हीट जनरेट होती है वो हमारे करंट के ऊपर डिपेंड करती है, वोल्टेज के ऊपर नहीं करती। और सेकेंड लाइन आपको यह बोलनी है, generally the maximum operating temperature of A C S R is hundred degree Celsius. मतलब ये हमारे जो ए सी एस आर conductor को हम जो उपयोग में लेते हैं वो हम ज़्यादा से ज़्यादा सौ डिग्री सेल्सियस तक ही उपयोग में लेते हैं। और हमारा यह जो टेम्परेचर है ये हमारे इस वायर के मेल्टिंग पॉइंट से काफ़ी ज़्यादा कम होता है।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। आपको ये video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति आप ELECTRICAL से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ELECTRICAL की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।